हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका sociology classes by Rajput Sunny के द्वारा हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आज हम देखने वाले हैं प्रश्नों की सीरीज़। तो आइए देखते हैं। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। नीचे दिए गए कूटों का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन करना है। तो सूची एक और सूची दो। सूची एक में है झुग्गी झोपड़ियों की बस्ती, तो इसका संबंध होगा पुरुष कामगारों का क्षेत्र। मजदूर संघ, तो मजदूर संघ का एक श्रमिक नेता होता है। वस्तु उत्पादन, तो वस्तुओं का उत्पादन कारखाना में होगा। और वस्तुओं की बिक्री कहाँ पर होती है? बाजार में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक तीन चार दो, एक तीन चार दो। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। अगला, विद्वानों ने अल्प विकास और विकास के सिद्धांत सुस्पष्ट किए हैं। अफ्रीका के उपसहारा क्षेत्र से संबंधित अनुभवों से, दक्षिण एशिया के क्षेत्र संबंधित अनुभवों से, दक्षिण पश्चिमी अफ्रीका क्षेत्र संबंधित अनुभवों से या लैटिन अमेरिका क्षेत्र से संबंधित अनुभवों से। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। वैसे यह प्रश्न बहुत जरूरी नहीं है। अफ्रीका के उपसहारा क्षेत्र से संबंधित अनुभवों के माध्यम से विद्वानों ने अल्प विकास एवं विकास के सिद्धांत की चर्चा की है, क्योंकि अफ्रीका जो है, अफ्रीके दक्षिण अफ्रीका या अफ्रीका कॉन्टिनेंट में जो भी देश इस समय हैं वह बहुत ही अल्प विकसित हैं या थोड़ा बहुत विकसित विकास कर रहे हैं। अगला, दोहरी अर्थव्यवस्था का अर्थ है काले धन एवं सफेद धन का विद्यमान होना, कृषि एवं उद्योगों का विद्यमान होना, व्यावसायिक कृषि एवं सहायक खेती का विद्यमान होना या आधुनिक उद्योग एवं व्यावसायिक कृषि के साथ अस्तित्व के निर्वहन एवं परंपरागत हस्तशिल्प का सह अस्तित्व होना। तो नीचे दिए गए कूट के साथ अनुसार उसका उत्तर देना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दो, कृषि एवं उद्योगों का विद्यमान होना। तीसरा है कृषि, व्यावसायिक कृषि एवं सहायक खेती का विद्यमान होना। और चौथा होगा आधुनिक उद्योग एवं व्यावसायिक कृषि साथ साथ निर्वाहक एवं परंपरागत हस्त शिल्पकला का सह अस्तित्व होना दोहरी अर्थव्यवस्था की प्रमुख विशेषताओं के अंतर्गत शामिल होगा, जबकि काले धन एवं सफेद धन से इसका कोई लेना देना नहीं है। अगला प्रश्न है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दो तीन चार सी। अगला प्रश्न है, नगरों की अव्यवस्थित अतिवृद्धि जिसमें प्रायः भूमि का बिना योजना के तरीकों का उपयोग शामिल हो, सबसे ठीक ठाक कहा जाता है। नगरी फैलाव, पट्टी नगर, बृहद नगर या फिर नगरी परिधि। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, कि जब नगर अव्यवस्थित अतिवृद्धि होता है तो वह उसे नगरी फैलाव कहते हैं। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा एक उस प्रक्रिया को निर्दिष्ट करता है जिसमें नगरीय फैलाव के अंतर्गत पड़ोसी ग्राम एवं समुदाय नगर में समायोजित हो जाते हैं। नगरीकरण, अतिनगरीकरण, उपनगरीकरण या फिर अर्धनगरीकरण। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, अतिनगरीकरण के माध्यम से नगरीय फैलाव के अंतर्गत पड़ोसी गांव एवं समुदाय भी शामिल हो जाते हैं। अगला प्रश्न है, नगरीय विश्लेषण में पारिस्थितिकी उपागम के विकास का श्रेय किसको दिया जाता है? फ्रैंकफर्ट स्कूल को, वियना स्कूल को, शिकागो स्कूल को या मैनचेस्टर स्कूल को? तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। नगरीय विश्लेषण या अध्ययन करने में पारिस्थितिकी उपागम या विकास के तहत शिकागो स्कूल को महत्वपूर्ण योगदान में शामिल किया जाता है। अगला, उन्नीस सौ इक्यासी जनगणना के अनुसार नगरीय क्षेत्रों में रहने वाले जनसंख्या का प्रतिशत था, तो वो क्या था? बीस पॉइंट फोर, तेईस पॉइंट सेवन या चौबीस पॉइंट एट या छब्बीस पॉइंट फोर। तो इसका राइट आंसर ये हो जाएगा बीस पॉइंट फोर। या उन्नीस सौ इक्यासी का पूछा है तो इसलिए आने वाले एग्जाम में कोई इसके आने की संभावना है नहीं, फिर भी दिया है तो देख ले रहे हैं। और हमें सेंसस के तौर पे दो हज़ार ग्यारह को पढ़ के जाना है ताकि इससे एक आध दो क्वेश्चन आते जरूर हैं। अगला, उन्नीस सौ इक्यानवे की जनगणना के अनुसार भारत में नगरीय संकुलनों की संख्या कितनी थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चार हज़ार चार सौ चौवालीस और यह भी इम्पोर्टेंट नहीं है। अगला, निर्धनता की संस्कृति की संकल्पना पहली बार प्रयोग किसने किया है? Charles Stock, Oscar Lewis, Louis Wirth या बूथ। तो ऑस्कर लेविस के द्वारा संस्कृति, निर्धनता की संस्कृति की संकल्पना की बात कही गई है। यह मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा यह पूछा जाता है, या तो मैच करने के लिए पूछ लेगा या सही गलत में पूछ लेगा, लेकिन पूछता जरूर है, यह इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, भारतीय आवास योजना बनाई गई थी उन्नीस सौ पचासी में, उन्नीस सौ सतासी में, उन्नीस सौ इक्यानवे या उन्नीस सौ निन्यानवे। तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, उन्नीस सौ निन्यानवे भारतीय आवास योजना लाई गई थी। अगला है, नगरीय पुनर्चक्रण की संकल्पना का अर्थ है प्रदूषण को रोकने की क्रिया विधि, उद्योगों से शहर से दूसरी जगह स्थानांतरित करना या पुरानी इमारतों का नवीनीकरण कर नई इकाइयों का निर्माण करना, शहर को किसी दूसरी जगह स्थानांतरित करना। तो नगरीय पुनःचक्रण की संकल्पना के अंतर्गत पुरानी इमारतों का नवीनीकरण कर नई इकाइयों का निर्माण किया जाता है। तो राइट आंसर हमारा सी है।
अगला है, उत्पादन की औद्योगिक प्रणाली व अन्य प्रणालियों से भिन्न मानी जाती है या मानी गई है। क्यों? कुशल श्रमिक की उपलब्धता के आधार पर या उत्पादन के साधनों की उपलब्धता के आधार पर या पूंजी की उपलब्धता के आधार पर या निर्जीव ऊर्जा स्रोत उपलब्धता के आधार पर। तो उत्पादन की औद्योगिक प्रणाली एवं अन्य प्रणालियों में मार्क्स के द्वारा उत्पादन के साधनों की उपलब्धता के आधार पर अंतर किया गया है। अगला, इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति आई ऊन उद्योग में, खनन उद्योग में, कपास उद्योग में या काष्ठ कर्म उद्योग में। तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, कपास उद्योग में के माध्यम से औद्योगिक क्रांति आई थी। या कपड़ा, कहीं कहीं कपड़ा उद्योग भी पूछ लेता है या सूती उद्योग भी पूछ लेता है, तो यह तीनों सही होगा। अगला है, हॉथॉर्न प्रयोग के प्रबंधकों के लिए जो निष्कर्ष निकाले गए हैं वे हैं, अर्थात हॉथॉर्न प्रयोग है क्या? प्रबंधन द्वारा उत्पादकता सामग्री पर एकमात्र एकाग्रता रखनी सबसे अच्छी नीति है, या कर्मचारियों की निजी आवश्यकता महत्वपूर्ण है, या कर्मचारियों के साथ कठोर अनुशासन व्यवहार करना चाहिए, या सामाजिक आवश्यकताएँ महत्वपूर्ण हैं। तो कूट द्वारा चयन करना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हॉथॉर्न प्रभाव में कर्मचारियों के निजी आवश्यकताओं को महत्वपूर्णता दी जाती है। दो, और सामाजिक आवश्यकताएँ महत्वपूर्ण होती हैं, अर्थात आवश्यकताओं से संबंधित यह हॉथॉर्न प्रभाव होता है। तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, दो और चार। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा उच्च प्रजनन दर एवं उच्च मृत्यु दर की स्थिति से गुजरती हुई जनसंख्या के आयु लिंग की संरचना का सबसे अच्छा विवरण देता है? जनसंख्या का वह पिरामिड जिसका आधार संकीर्ण हो और शिखर की ओर क्रमशः शुंडाकार हो, या पिरामिड का आधार मध्यम आकार का हो लेकिन बीच का हिस्सा जो खास तौर पर पुरुष जनसंख्या के विनिर्दिष्ट हो और बृहद होकर शिखर पर क्रम से घटकता हो, या जनसंख्या पिरामिड की अपेक्षा चौड़े आधार पर मध्य ढलान पार्श्वों की निरूपित करता है, या पिरामिड का आधार आसन्न उच्चतर आयु अंतराल की अपेक्षा संकीर्ण हो और शिखर पर क्रमशः घटता हो। तो इसका राइट आंसर डी है। यह जनसंख्या के उच्च मृत्यु दर और एवं जन्म दर को प्रस्तुत करता है। अगला है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। प्रजनन दर मृत्यु दर की अपेक्षा आयु संरचना को काफी कम सीमा तक प्रभावित करती है। अगला है, प्राथमिक लिंग अनुपात जीवित जन्म अथवा गर्भ मृत्यु के लिंग अनुपात की अपेक्षा अधिक है। अगला दिया है जन्म के समय लिंग अनुपात माँ की आयु से सीमा सीधा संबंध है। अथवा अगला है चौथा, सत्तर वर्षों की जीवन संभावित वाली जनसंख्या पर मृत्यु दर की गिरावट का खास प्रभाव नहीं पड़ता। जिसका राइट आंसर एक और तीन हो जाएगा। तो एक और तीन क्या है कि प्रजनन दर मृत्यु दर की अपेक्षा आयु संरचना को काफ़ी कम सीमा तक प्रभावित करती है और जन्म के समय लिंग अनुपात का माँ की आयु से सीधा संबंध होता है। यह मृत्यु दर के गिरावट, सॉरी, यह दोनों कथन सही हैं, एक और तीन। तो राइट आंसर सी होगा। तो यह जनगणना से संबंधित है, यह कोई जरूरी नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शिशु पालन व्यवहार सामाजिक जीवन के लोकतांत्रिक के लिए अपेक्षाकृत अधिक उपयुक्त है? बच्चे दिखाई दे लेकिन सुनाई न दे, बच्चे की आलोचना करना, मैं कहूँ तो तुम मानो, या कामकाज को उचित तरीके दिखाना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कामकाज को उचित तरीके से दिखाना। शिशु पालन व्यवहार के सामाजिक जीवन के लोकतांत्रिकरण की अधिक उपयुक्तता व्यक्त करती है। तो निम्नलिखित राजनीतिक व्यवस्थाओं में से कौन सी एक तार्किक विधिक प्रकार की वैधता पर आधारित होता है? तार्किक विधिक प्रकार की वैधता पर आधारित या मैक्स वेबर से संबंधित है। तो इसमें से कौन सा उसका उपयुक्त उदाहरण होगा? एक तंत्र, अल्पतंत्र, लोकतंत्र, वयोवृद्धि। तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा कि तार्किक विधिक प्रकार की वैधता हमारे लोकतंत्र में पाई जाती है। निम्नलिखित में से कौन से तत्व वेबर के संसारी वैराग्य की संकल्पना से में शामिल हैं? पूछा है वेबर के सांसारिक वैराग्य वृत्ति या प्रवृत्ति की संकल्पना में शामिल है। शारीरिक विकारशीलता, अतार्किकता, व्यवस्थित आत्मनियंत्रण या ईश्वर के कृपादान प्रतीक रूप सांसारिक आर्थिक सफलता। तो नीचे दिए गए कूटों के अनुसार चयन करना है। तो एक दो तीन और एक तीन चार, दो तीन चार या तीन और चार। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, तीन और चार। कि असांसारिक व्यवस्थित क्रम से संबंधित है, व्यवस्थित आत्मनियंत्रण और ईश्वर के कृपादान के प्रतीक रूप में सांसारिक आर्थिक सफलता। यह इन्होंने प्रोटेस्टेंट धर्म के अध्ययन के तहत यह बताया है। तो यह आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। डेली क्विज के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा। तो, तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन जरूर से दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियो प्राप्त हो।
धन्यवाद।